Hello everyone, welcome back to my channel KIDZ EDUCATION. In today's video I am going to explain you the chapter 12 of your class 5 New Mulberry English book TALES OF YOUNG GANDHI. Video start करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पे पहले बार आए हैं या फिर आप मेरे चैनल की किसी भी वीडियो से आपको हेल्प मिली है तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। Okay, so let's start the explanation. ये जो चैप्टर है टेल्स ऑफ यंग गांधी, एक ऑथर है जानवी प्रसाद, उनकी एक बुक है टेल्स ऑफ यंग गांधी, उसमें से एक छोटा सा एक्सट्रैक्ट लिया हुआ है। टेल्स ऑफ यंग गांधी जो उनकी बुक है, उन, उसमें उन्होंने गांधी जी के लाइफ के बारे में बहुत ही अच्छे और सिंपल तरीके से उसमें दर्शाया है चित्र के जर चित्र के ज़रिए, ठीक है। और सबसे पहले हमें स्टार्टिंग में एक कोट लिखा हुआ दिखता है, इसे हमें रीअरेंज करना है, तो मैं आप सबको रीअरेंज करके बता देती हूँ। You must be the change you wish to see in the world, ठीक है। जो बदलाव हम अपने पूरे दुनिया में देखना चाहते हैं, पहले हमें वो बदलाव अपनी ज़िंदगी में लाना होगा। और ये कोट किसी और ने नहीं, मोहनदास करमचंद गांधी जी का ही कहा हुआ एक कोट है, ठीक है। So let's start the chapter. Gandhi has been called the Mahatma, meaning the great soul, but as a young boy he faced the same challenges similar to what many of us face. Let's read an extract from the book Tales of Young Gandhi to learn more about Gandhi as a young boy. इस चैप्टर के बिगिनिंग में हमें थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया गया कि गांधी जी को महात्मा कहा जाता है, जिसका मतलब होता है महान आत्मा। लेकिन जब वो छोटे बच्चे थे तब उनके ज़िंदगी में भी वही सारे प्रॉब्लम थे जो कि एक हम लोगों की ज़िंदगी में होते हैं जब हम छोटे होते हैं। तो ये एक छोटा सा एक्सट्रैक्ट है, हम इसे पढ़ते हैं। On the west coast of India in Porbandar Gujarat lived a family, the Gandhis. Karamchand, his wife Putlibai, their daughter and three sons. तो भारत के भारत के वेस्ट कोस्ट पे यानी वेस्ट तट पे एक परिवार रहा करता था गुजरात, पोरबंदर गुजरात में। उनका टाइटल था गांधीज। तो उनके परिवार में कौन-कौन थे? सबसे पहले थे मिस्टर करमचंद, फिर उनकी वाइफ पुतलीबाई, उनकी बेटी और उनके तीन बेटे। Mohandas Karamchand Gandhi was the youngest, born on 2 October 1869। Mohandas Karamchand Gandhi ji सबसे छोटे थे और उनका जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में हुआ था।
अब यहाँ से जो हम एक्सट्रैक्ट पढ़ेंगे वो गांधी जी के ही मत ऐसा है कि गांधी जी ये खुद बता रहे हैं, ठीक है। तो अब हम इसे पढ़ना स्टार्ट करते हैं। I was seven when my father moved from Porbandar to Rajkot. He joined the Rajasthani court in Rajkot and enrolled me in a primary school there. <clears throat> तो गांधी जी का कहना है कि मैं सात साल का था जब मेरे पिताजी पोरबंदर से राजकोट शिफ्ट हुए। <coughs> तो ये एमसीक्यू में आ सकता है क्वेश्चन कि गांधी जी का जन्म कहाँ हुआ था? पोरबंदर में। सात साल के जब वो थे तो उनके पिताजी का ट्रांसफ़र कहाँ हो गया था? राजकोट में। उन्होंने राजकोट में राजस्थानी कोर्ट में नौकरी शुरू कर दी थी और वहाँ पर एक प्राइमरी स्कूल था छोटे बच्चों का, वहाँ पर गांधी जी का एडमिशन हो चुका था। My heart wasn't in my daily lessons. I was more interested in mocking our teachers. I was a mediocre student who barely got through the multiplication tables. Gandhi ji का कहना है कि मेरा दिल कभी भी पढ़ाई में नहीं लगता था। मुझे अपने टीचर्स का मजाक उड़ाने में ज़्यादा दिलचस्पी होती थी। मैं एक बहुत ही आम सा एवरेज सा स्टूडेंट था जिसे मल्टीप्लिकेशन के टेबल्स जो होते हैं वो भी, पहाड़े जो होते हैं वो भी याद नहीं होते थे। My shyness led me to bury my head in a book even if I grasped nothing. I disliked being taken to task at school. तो गांधी जी बचपन में बहुत ज़्यादा शर्मीले थे। वो कहते हैं कि मैं इतना शर्मीला था कि मैं अपना जो सर है वो हमेशा बुक पे ही झुका के रखता था, हालाँकि मैं बुक से कुछ भी समझ नहीं पाता था और मुझे स्कूल का कोई भी कार्य करना पसंद नहीं था। But surely I wasn't a dunce. My luck and a wee bit of merit got me scholarships of rupees four and rupees ten for two years. तो अब गांधी जी का कहना है कि मैं बिल्कुल ही ऐसा नहीं, ऐसी बात नहीं कि मैं बिल्कुल नालायक था, थोड़ी मेरी किस्मत थी और थोड़ी मेरी मेहनत के मुझे दो सालों में चार रुपये और दस रुपये का स्कॉलरशिप पूरे साल के लिए मिला था। तो ये उस वक्त की बात है, बहुत पहले की, तो इस वजह से ये चार रुपये और दस रुपये उस वक्त बहुत ही ज़्यादा माने जाते थे। I took to some subjects more easily than others. Initially, I found geometry challenging, but with hard work, I came to appreciate the underlying simplicity of the subject. तो गांधी जी कह रहे हैं कि मुझे कुछ सब्जेक्ट जो है वो ज़्यादा इजी लगते थे। पहले मुझे ज्योमेट्री बहुत ज़्यादा ही चैलेंजिंग लगती थी, मुझे बिल्कुल समझ नहीं आती थी, लेकिन मैंने उस पर बहुत ज़्यादा कड़ी मेहनत की और उसके बाद मुझे ये समझ में आया कि इस सब्जेक्ट में कुछ ज़्यादा ही टफ नहीं है, मैं जबकि ये सब्जेक्ट तो काफ़ी ज़्यादा सिंपल है।
Sanskrit was harder, everything had to be learned by heart. I almost switched to the Persian class on hearing it was easy and the teacher was lenient, but the Sanskrit teacher persuaded me to keep learning the language. तो गांधी जी का कहना है कि संस्कृत जो है वो बहुत ज़्यादा ही टफ थी और <clears throat> उसमें जो भी याद करना पड़ता था वो बिल्कुल <clears throat> मुँह ज़बानी याद करना पड़ता था, बिल्कुल ऐसे कि एक भी वर्ड इधर उधर ना हो। इसीलिए मैंने क्या किया कि पर्शियन क्लास मैंने ज्वाइन कर लिया क्योंकि वो आसान थी और जो उसके टीचर थे पढ़ाने वाले वो भी इतने ज़्यादा कड़े नहीं थे। लेकिन संस्कृत टीचर फिर भी मेरे पीछे पड़े रहते थे कि मुझे इसी लैंग्वेज को सीखना है। रन फास्टर मोनिया रन। तो उनके घर वाले, गांधी जी के घर वाले उनको कह रहे हैं, उनका निकनेम था मोनिया, और वो उनसे कह रहे हैं कि तुम तेज़ भागो। I was very shy. I would avoid talking to schoolmates at the thought of being laughed at. It was my school inhibition. Gandhi ji का कहना है कि मैं बहुत ज़्यादा शर्मीला था। मैं यहाँ तक कि अपने स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों से भी बात करने में कतराता था क्योंकि मुझे लगता था वो लोग मुझ पे हंसेंगे और ये मेरी सबसे बड़ी बचपन की कमज़ोरी थी। In high school my headmaster Dorabji Edulji Gimi made gymnastics, football and cricket compulsory for us. I shirked from them. It was my shyness once again that haunted me on the playground as well. तो अब गांधी जी बड़े हो चुके और वो हाई स्कूल में पहुँच चुके थे। तो उनके जो हेड मास्टर थे दोराबजी एडुलजी गिमी, उन्होंने जिम्नास्टिक, फुटबॉल और क्रिकेट को सिलेबस में एकदम कंपलसरी कर दिया था और गांधी जी को उससे डर लगता था। वजह ये थी कि वो इतने शर्मीले थे कि उन्हें प्ले ग्राउंड पे खेलना, खेल के मैदान में खेलना भी उन्हें नहीं अच्छा लगता था किसी के साथ भी। Later I came to realize that physical training is as important as mental training. I read that regular long walks in the open air were good for health and so I formed a habit of it which kept me fit and robust. तो अब गांधी जी का कहना है कि जब मैं बड़ा हुआ तब मुझे ये पता चला कि शारीरिक जो चुस्ती है वो उतनी ही ज़रूरी है जितनी मानसिक चुस्ती है। और मुझे ये भी पता चला कि लम ज़्यादा देर तक चलने से अगर आप खुली हवा में ज़्यादा लंबे लंबे वॉक करते हैं तो आपकी सेहत बहुत ज़्यादा अच्छी रहती है। तो इसलिए मैंने बाद में इसकी बिल्कुल आदत डाल दी थी जिसकी वजह से मैं फ़िट रहता था और फुर्तीला रहा करता था।
One day I wanted to skip gymnastics and rush home to attend to my ill father. तो एक दिन गांधी जी कह रहे कि मैं जिम्नास्टिक क्लास को स्किप करना चाहता था, छोड़ना चाहता था और घर जल्दी जाना चाहता था क्योंकि मेरे पिताजी बीमार थे। <clears throat> My earnest request to leave school early was not accepted by Mister Gimme. तो मिस्टर गिमी ने गांधी जी की इस इस रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट नहीं किया कि वो आज स्कूल से जल्दी घर चले जाएं। Then the following Saturday there was a compulsory gymnastic class at four o'clock. I had no watch and I miscalculated the hour. तो गांधी जी कह रहे हैं कि उसके आगे की जो शनिचर में हमारी एक एक्स्ट्रा क्लास थी, वो बिल्कुल कंपलसरी थी जिम्नास्टिक की, चार बजे, और मेरे पास कोई भी घड़ी ना होने की वजह से मैंने एक घंटा जो है टाइम को इधर उधर कैलकुलेट कर लिया। By the time I reached school all the boys had left. तो गांधी जी को लगा कि अभी जाने का सही वक्त है, जबकि उन्हें पहले जाना था, और जब वो स्कूल पहुंचते तो सारे बच्चे चले गए होते। <clears throat> Oh no, just my luck. तो अब गांधी जी कह रहे हैं कि ये क्या हुआ, ये तो मेरी किस्मत का ही दोष है। The next day, Mohandas, stop lying about your absence. But sir, nothing doing, I refuse to believe you. Just pay up your fine of one or two annas and be done with it. तो अगले दिन गांधी जी के टीचर उन्हें डांटते हैं कि तुम अपने गैर हाजिरी के लिए झूठ बोलना बंद करो। और गांधी जी कहते हैं कि लेकिन सर, और उनके टीचर फिर कहते हैं कि कुछ भी तुम कह लो, मुझे तुम्हारे पर यकीन नहीं है और तुम्हें फ़ाइन देना पड़ेगा एक और दो आना का, और बस ये देकर बात ख़त्म करो। Despite my other flaws, I never ever lied to my teachers. I failed to prove my innocence. तो अब गांधी जी कह रहे कि हम भले मुझ में काफ़ी सारी कमियां हों, लेकिन मैंने कभी भी अपने टीचर से झूठ नहीं कहा था, लेकिन इस बार भी मैं अपनी सच्चाई साबित नहीं कर पाता। To me the act of cheating was awful. <clears throat> For the high school examination, we had to write five words as a spelling exercise. All the other boys spelled every word correctly, as Mr. Giles, the supervisor, encouraged cheating. तो गांधी जी अब एक और बात बता रहे हैं कि मेरे लिए चीटिंग जो करना जो है एग्ज़ाम में वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब मेरे लिए नज़दीक था। और एक बार हाई स्कूल एग्ज़ामिनेशन में हमें पांच शब्द लिखने थे, उनकी स्पेलिंग लिखनी थी, ठीक है। तो बाकी सारे बच्चों ने हर एक वर्ड की स्पेलिंग सही से लिख ली, क्योंकि मिस्टर गाइल्स जो सुपरवाइज़र थे एग्ज़ाम में, जो चेकिंग कर रहे थे कि बच्चे चेकिंग चीटिंग ना करें, वो चीटिंग करने दे रहे थे बच्चों को।
Isn't he there to prevent us from copying? तो गांधी जी बैठ के सोचते हैं कि क्या ये यहाँ पे हमें कॉपी करने से रोकने के लिए नहीं है। I couldn't spell kettle and in fact I spelled every word wrong. I refused to be prompted. तो अब गांधी जी कह रहे कि मैं केटल वर्ड को स्पेल नहीं कर पाया और यहाँ तक कि मैंने सारे वर्ड की स्पेलिंग गलत लिखी। I still had deep respect for Mister Giles as I did for my for all my teachers and elders. तो कह रहे हैं कि अब लेकिन फिर भी इन सब के बावजूद भी मेरे दिल में मिस्टर गाइल्स के लिए बहुत ज़्यादा ही इज्जत है, जैसे कि मैं अपने सारे टीचर्स और बड़ों की इज्जत करता हूँ। So this is the end of the chapter. Please like, share and subscribe to my channel. Thank you.